नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Exams Fighters में। दोस्तों, इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, मेरा आप लोगों से विनम्र निवेदन है। आप लोग जो स्क्रीन पे देख रहे हैं, मुझे पता है आप लोगों के लिए दो ये दो दिन पुरानी न्यूज़ हो चुकी है, चूँकि अपने स्टेट में साइक्लोन का असर था, नेट वगैरह जो है बहुत डिस्टर्ब था, इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया। लेकिन आज मन बहुत दुखी है। छठी Jpsc के बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ दोस्तों आप लोगों को। साथ ही साथ सातवीं Jpsc भी संबंधित जो है मैं इसमें जानकारी दूंगा कि एग्जाम कब तक हो सकता है, चूँकि आपदा प्रबंधन की बैठक में जो है मुख्यमंत्री जी ने हरी झंडी दे दी है एग्जाम कराने को लेके, ऑफलाइन एग्जाम कराने को लेके। तो मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा कि परीक्षा संभावित कब तक हो सकती है। साथ ही Jpsc वाले छात्र बहुत अच्छे से तैयारी करें, आपकी तैयारी बिल्कुल भी बिल्कुल भी आपकी तैयारी जो है रुकनी नहीं चाहिए, आपकी तैयारी लगातार जारी रहनी चाहिए। एग्ज़ाम जो है संभावित है बहुत जल्द। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही Jpsc पे आपको जो हमारी टेस्ट सीरीज है, मास्टर टेस्ट सीरीज, दो तरह का पैक है इसमें, कॉम्बो मास्टर टेस्ट सीरीज आप जरूर लीजिएगा, बाइलिंगुअल है, with full description, all India rank के साथ पूरा डिस्क्रिप्शन आपको पूरे कॉन्सेप्ट के साथ इसमें बताया गया है। टोटल अस्सी प्रैक्टिस सेट है कॉम्बो में, फाइव नाइन्टी नाइन, काफ़ी अफोर्डेबल। और आपको ज़्यादा जानकारी के लिए seven two seven double zero ये दो नंबर दिया हुआ है, आप इस पर व्हाट्सएप करके जो है जानकारी ले सकते हैं। और प्ले स्टोर से डाउनलोड करिएगा हमारा एग्जाम फाइटर ऐप, ये लोगो रहा, डाउनलोड करके आप लोग रजिस्टर कर लीजिएगा और उसके बाद डायरेक्ट ऑनलाइन ही पैकेज कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये उपलब्ध है। Website भी है हमारी एग्जाम फाइटर डॉट कॉम, वहाँ से भी आप टेस्ट दे सकते हैं लैपटॉप पे, ठीक है। तो अब चलिए करते हैं काम की बात। दोस्तों, छठी Jpsc का आप लोगों ने देखा कि महाधिवक्ता की राय की मैंने आपको बताया था कि महाधिवक्ता ने यह राय दे दिया है कि छठी Jpsc का जो ऑर्डर आया था सिंगल बेंच से, उसको एज it is follow करना है। उसके बावजूद भी कल के अखबारों में आपने पढ़ा कि जो है छठी Jpsc पे सरकार अपील पे जा रही है। बस इसी को लेके मन बहुत दुखी है कि महाधिवक्ता की राय के बावजूद, महाधिवक्ता की राय के बावजूद भी जो है जाना अपील में, ये कहीं ना कहीं ये शो करता है कि सरकार की पकड़ Jpsc पे ढीली है, पूरी तरह से ढीली है। महाधिवक्ता के राय के बावजूद ठीक है, जानते हैं हम लोग कि Jpsc एक स्वतंत्र निकाय है, लेकिन फिर भी एटलीस्ट इतनी पकड़ तो होनी चाहिए कि जो प्रत्यक्ष है, जो गलतियां जो गलतियां थीं जिस पे हाई कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया है, वो गलतियां तो प्रत्यक्ष है, वो कहीं भी आप छुपा नहीं सकते। दोस्तों, दो मई दो हज़ार बीस को, दो मई दो हज़ार बीस को मैंने एक वीडियो बनाया था, वीडियो का डिस्क्रिप्शन मैं लिंक में दे दे रहा हूँ। उस वीडियो में मैंने जो जो कारण बताए थे, निर्णय भी बिल्कुल उसी पे आया है सिंगल बेंच का। मैंने स्पष्ट बताया था फोर्टी परसेंट पे, थर्टी परसेंट पे जो पेपर का मार्क्स ऐड किया गया था ज़बरदस्ती, उसी पे मैंने वीडियो बनाया था क्या क्या गलतियां और बिल्कुल उसी पे जजमेंट आया है, बिल्कुल उसी पे जजमेंट आया। आप वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है। दो मई दो हज़ार बीस को मैंने वीडियो बनाया था। काफ़ी लोगों ने उस समय ट्रोल किया कि आप महाधिवक्ता हो गए हैं वगैरह हो गए, फेक आईडी बना बना के ट्रोल किया लोगों ने, लेकिन सच्चाई दोस्तों छिपती नहीं, वो आपको एक ना एक दिन जो है उसका सामना करना ही है। आप चाहे जितना भी बचने की कोशिश करें, कानून से ऊपर कोई नहीं है।
और अंततः वही हुआ सिंगल बेंच पे। महाधिवक्ता के राय के बावजूद भी डबल बेंच में जाना कहीं ना कहीं सरकार की मानसिकता पे भी दोस्तों प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। एक तरफ तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी जो 21 दिन का जो ट्वीट देखिए, 21 दिन का ट्वीट करके ये बोलते हैं कि जितनी भी विसंगतियां हैं, ये देखिए नियमावली में विसंगतियां हैं, उन्हें दूर कर विज्ञापन प्रकाशित करने का निर्देश दिया गया है। एक महीना से ऊपर हो गया है, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री जी की बात हमारे कार्मिक के अधिकारी और जो नीचे के पदाधिकारी वही लोग फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। सोचिए, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। माननीय मुख्यमंत्री जी का जो वर्ड है एक मायने रखता है, स्टेट के मुखिया है वो, एक मायने रखता है उनका वर्ड, लेकिन आज सैंतीस दिनों के बाद भी उस पर कार्रवाई नहीं हुई है दोस्तों। एक नियमावली तक ढंग से नहीं बन पाई है और नियमावली को जानबूझ के उलझाया गया है। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे। आपने कुछ दिन पहले देखा कि महाधिवक्ता की राय जो इस पे आ गई थी, ये जो नियम बनाया जा रहा था बहुत सारे पेपर में आया था कि मैट्रिक पास इंटर को ही थर्ड फोर्थ नौकरी मिलेगी, ये नियमावली पूरी तरह से गलत थी और इस पे महाधिवक्ता पे राय नहीं दे, दे दिया है जो है मंगलवार को, मंगलवार को 27 तारीख को। मैंने आप लोगों को दिखाया भी है वो कि ये नियम पूरी तरह से गलत है, इससे अपने झारखंडी छात्र ही बाहर हो जाएंगे। उसके बावजूद भी दोस्तों इस वीडियो, इस नियम को बनाना, ठीक है, ये क्या शो करता है? ये कहीं ना कहीं सरकार की मानसिकता को, सरकार की मैं नहीं कह सकता, लेकिन इस मानसिकता को शो करता है कि जानबूझ के कोर्ट कचहरी के चक्कर में फंसाया जा रहा है ताकि कोर्ट कचहरी के चक्कर में छात्र परेशान रहें। सोनी कुमारी का किसी से छुपा नहीं है केस। आज 11 और 13 के चक्कर में कितने लोगों की नौकरी चलेगी और बहुत सारे लोगों की नौकरी पे प्रश्न चिन्ह जो है एक तलवार टंगी हुई है। उसके बावजूद भी जानबूझ के इस नियम को बनाना कहीं ना कहीं जो है सरकार की गलत मानसिकता को शो करता है। दूसरा देखिए दोस्तों, संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा पे भी हम लोगों ने कहा था कि इसमें पीटी और मेंस की जगह सिर्फ एक परीक्षा लिए जाने की बात कर रही है। अब मैं इस पे बताता हूं विवाद आपको। अगर दोस्तों 4 लाख फॉर्म पढ़ना है, निश्चित है ये 4 लाख फॉर्म पड़ेगा तो कई एक शिफ्ट में एग्जाम होगा, तो होगा क्या, नॉर्मलाइजेशन का खेला होगा। आपको थोड़ी देर के लिए तो ये जरूर लगेगा कि परीक्षा जल्दी हो गई, लेकिन नॉर्मलाइजेशन का खेल एक ऐसा खेल है जो आज तक किसी के पल्ले नहीं पड़ा, एक विवादित ही रहा है। और सेंट्रल एसएससी में आप देख लीजिए पिछले 2 साल से इस पर विवाद चल रहा है, किसका सिलेक्शन होगा किसका नहीं कहा नहीं जा सकता। और जो ये हवाला दिया जा रहा है कि सरकार जो है जल्दी एग्जाम कराना चाहती है, इस वजह से सिर्फ एक मेंस परीक्षा कराना चाहती है। अगर आप चाहें, अगर आपकी मानसिकता हो, आयोग की मानसिकता हो, तो 5 से 6 महीने में भी प्री और मेंस लेके खत्म कराया जा सकता है। दरोगा का एग्जाम जो लास्ट 2018 में हुआ था, इसका एक उदाहरण है। 5 से 6 महीने में पूरा एग्जाम ले लिया गया था पीटी और मेंस। तो जानबूझ के इस तरह का नियम बनाना जो पूरी तरह से विवादित है, एक मानसिकता पे आपके प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। सर मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहता हूं कि कहीं ना कहीं इससे सरकार की छवि पूरी तरह से धूमिल हो रही है, क्योंकि आयोग और कार्मिक की गलतियां कोई नहीं देखता। अंततः प्रश्न चिन्ह हेमंत सरकार पे ही खड़ा होगा, हेमंत सरकार पे ही खड़ा होगा ये प्रश्न चिन्ह कि जानबूझ के गलतियां आपने बनाई और आपकी आंखों के सामने से इस तरह से नियम बनाए जा रहे हैं कि आगे जाकर छात्र परेशान हो। आपको पता है कि इतनी बड़ी गलती है छठी Jpsc में, महाधिवक्ता ने भी राय दिया, उसके बाद भी अपील में जाना ये शो करता है कि कहीं ना कहीं जो है मानसिकता पे प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। आपका कंट्रोल कहीं ना कहीं माननीय मुख्यमंत्री जी का कंट्रोल अपने अधिकारियों पे कमजोर है, इस चीज़ को शो करता है। एक से डेढ़ साल फिर से बर्बाद होंगे, छः महीना साल भर डेढ़ साल फिर से बर्बाद होंगे, रिजल्ट तो वही आना है जो सिंगल बेंच का आया, क्योंकि एक ऐसी गलती है जिसको छिपाया नहीं जा सकता। लेकिन ऐसा लगता है कि कुछ लोगों को बचाने के लिए ऐसा किया जा रहा है। ये कहीं ना कहीं मानसिकता पे प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है और छात्र मजबूर है सोचने के लिए ये, क्योंकि ऐसी परिस्थितियां बन रही है। आठ अगस्त को सभी लोगों को पता चल चुका होगा स्टेट में, जैसा कि आप लोग अखबार के माध्यम से, बहुत सारे सोशल मीडिया के माध्यम से देख रहे होंगे कि आठ अगस्त को झारखंड में एक अगस्त क्रांति की शुरुआत की गई है छात्रों के द्वारा। तो ये छात्र मजबूरन कर रहे हैं। अगर आप उन्हें मौका दे रहे हैं, अगर आप नियमावली विसंगति दूर करके वैकेंसी निकाल दे तो ये छात्र सड़क पे आने के बावजूद पढ़ाई कर रहे होते, सड़क पे लड़ने के बजाय ये पढ़ाई कर रहे होते, लेकिन ये मजबूर है, ये मजबूर हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसी नियुक्ति नियमावली बनाई जा रही है, कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री जी का पकड़, सरकार का पकड़ ढीला है अपने अधिकारियों पे कि जानबूझ के इस तरह का जो है किया जा रहा है, ताकि झारखंडी छात्रों की मानसिकता जो है पूरी तरह से, जो झारखंडी छात्रों का जो भविष्य है वो पूरी तरह से अंधेरे में ढकेला जा रहा है। अगर सरकार नियुक्ति प्रक्रिया सही तरीके से शुरू ही करना चाहती है तो इस तरह के नियम क्यों बनाए जा रहे हैं जो विवादित हो, क्यों बनाए जा रहे हैं जो विवादित हो? अगर मानसिकता आपकी सही है तो आप भी मौका है, अभी भी मौका है, आप जल्द से जल्द सब कुछ सुधार करके जो विज्ञापन है प्रकाशित करें सर। और जो बहाना दिया जा रहा है बिहार का, ये कोरोना का, तो सर बिहार में भी कोरोना है, उत्तर प्रदेश में भी कोरोना है, उड़ीसा में भी कोरोना है, बंगाल में भी कोरोना है, लेकिन कहीं ना कहीं तो वैकेंसी आ ही रही है ना। लेकिन अपने झारखंड में नियुक्ति वर्ष के बावजूद आठ महीने बीत चुके हैं, लेकिन नियुक्ति वर्ष के बावजूद, घोषित करने के बावजूद अभी तक एक वैकेंसी नहीं निकली है, एक भी वैकेंसी नहीं निकली है। ये कहीं ना कहीं आपकी मानसिकता पे, आपके नियुक्ति वर्ष की मानसिकता पे प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। सोचने की जरूरत है, जरूर सोचिएगा। और इस वीडियो के माध्यम से मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से अपील करूंगा कि सर बहुत ही उम्मीद से झारखंड के छात्रों ने, झारखंड झारखंड की जनता ने आपको जो है चुना है, सड़कों पर बिठाया है, तो उनके निर्णय का सम्मान करिए। ये मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से सर आपसे निवेदन करना चाहता हूँ। बहुत ही त्रस्त हैं झारखंड के बच्चे, एक्साइज कांस्टेबल, स्पेशल ब्रांच, उनका क्या होगा कुछ नहीं बताया जा रहा है उनके बारे में कि उनकी क्या होगा, एग्जाम लेके वो तैयारी कर रहे हैं। पंचायत सचिव की लगातार लड़ाई जारी है, कहीं कुछ उनके बारे में कुछ नहीं बताया जा रहा है क्लियर। जैब के दोस्त सेकंड लिस्ट के लिए आप ही ने वादा किया था, आप ही ने शेयर किया था अपने ट्विटर अकाउंट पे, लगातार जो है जो है डिमांड कर रहे हैं, लेकिन सरकार कहीं ना कहीं सोई हुई है। एटलीस्ट क्लैरिफिकेशन तो दे ही सकते थे सर।
सोचना है, सोचने का विषय है और मानसिकता पे प्रश्न चिन्ह तो ये सारी चीज़ें जो क्रियाकलाप हो रहे हैं वर्तमान में, मानसिकता पे कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह तो सरकार के नियुक्ति वर्ष पे कहीं ना कहीं तो प्रश्न चिन्ह खड़ा करता ही है। तो दोस्तों मैं आपसे निवेदन करूंगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और सातवीं Jpsc के जो छात्र हैं जो लगातार पूछ रहे हैं कि सर एग्ज़ाम कब तक हो सकता है सातवीं Jpsc का, ठीक है, तो मैं आपको स्पष्ट बता दूं दोस्तों कि सातवीं Jpsc का एग्ज़ाम अभी कोई ऑफिशियल डेट नहीं आई है। मैंने आपको बताया था कि एक और आठ को जो है एग्ज़ाम प्रस्तावित था, एक और आठ को सरकार ने जो लेटर लिखा था Jpsc ने एग्ज़ाम कराने को लेके, वो भी मैंने आपको दिखाया था कि उन्होंने जो कैबिनेट का हवाला दिया था, सॉरी सेंट्रल का जो हवाला दिया था कि सेंट्रल एग्जाम के एग्जाम में छूट मिल चुकी है तो हम लोगों को भी एग्जाम कराने का मौका दिया जाए। तो एक और आठ को एक संभावित तिथि थी, लेकिन सरकार ने जो है आ, नहीं दिया परमिशन, इस वजह से एग्जाम नहीं हो पाया। लेकिन अगर अभी परमिशन मिल चुका है, दो दिन पहले आपको पता है, तो अभी आप, ये ऑफिशियल नहीं है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, ऑफिशियल नहीं है ये, अभी आप उनतीस अगस्त को ही मान के चलिएगा कि एग्ज़ाम संभावित है। ये मैं ऑफिशियल नहीं बता रहा हूँ दोस्तों, ये हमारे विचारों के अनुरूप उनतीस अगस्त को संभावित है। अगर आगे बढ़ता है डेट तो अति उत्तम, आप लोग की तैयारी और अच्छी होगी, आप लोग तैयारी करिए। लेकिन अभी फिलहाल मान के चलिए उनतीस अगस्त को ही, चूंकि अमिताभ जो सर हैं, अमिताभ चौधरी, एग्जाम कराने को लेकर पूरी तरह से तैयार है, सारी तैयारियां हो चुकी हैं। कुछ दोस्त जो कह रहे थे कि सर अभी तक रिजेक्शन लिस्ट नहीं आया है, तो रिजेक्शन लिस्ट मेरे हिसाब से जो है ऑलरेडी जो है वो जब विज्ञापन, जब नोटिफिकेशन आएगा एग्जाम का तो ही प्रकाशित किया जाएगा। अब उसमें सुधार करने का मौका मेरे हिसाब से बिल्कुल नगण्य है। बाकी सरकार में कुछ भी हो सकता है, आपको पता है, कभी भी फैसले पलटे जा सकते हैं। लेकिन हमारी जो राय है अभी आप उनतीस अगस्त को ही मान के चलिएगा, क्योंकि बाईस को रक्षाबंधन है, उस दिन संभव नहीं है। उनतीस को फिलहाल टेंटेटिव मान के चलिएगा, ये हमारी राय के अकॉर्डिंग, ना कि सरकार की और ना ही कोई विशेष सूत्रों की। उनतीस अगस्त को ही आप मान के तैयारी चलिएगा। बाकी मुझे लगता है कि दो से तीन दिन के अंदर क्लियर हो जाना चाहिए, और जैसे डेट क्लियर होगा आपको अपने Exams Fighters चैनल के माध्यम से आपको जरूर बता दिया जाएगा कि एग्जाम का डेट कब होगा। आप लोग तैयारी करिए, बहुत अच्छे से तैयारी करिए। इस बार का कंपटीशन टफ होगा, नो डाउट बहुत टफ होगा। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और साथ ही Jpsc का धमाकेदार टेस्ट सीरीज आपके लिए चल रहा है, आप हमारे टेस्ट सीरीज में आइए और अपनी क्षमता को नापिए ऑल इंडिया रैंक के द्वारा कि आपकी क्षमता क्या है। हमारा जो टेस्ट सीरीज है आप डाउनलोड करिए exam fighter app, play store से, ये लोगो है Exams Fighters, प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, रजिस्टर करिए, नाम, मोबाइल नंबर, एक पासवर्ड बना लीजिए, डायरेक्ट आप वहां से परचेस कर सकते हैं। या तो कॉम्बो पैक फाइव नाइन्टी नाइन का, जिसमें टोटल अस्सी प्रैक्टिस सेट है, और ये तीस प्रैक्टिस सेट जिसमें फुल लेंथ पेपर वन और पेपर टू का फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट जैसा एग्जाम में आता है। सबसे बेहतरीन प्रश्नों का संकलन, इसमें कोई दो राय नहीं, आप एक बार लगाइए, पहले इस्तेमाल करिए फिर विश्वास करिए। डेमो सेट भी दिया हुआ है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिएगा, और इस वीडियो के माध्यम से मैं सरकार से भी निवेदन करूंगा कि अगर आप ये वीडियो कहीं से भी आप तक पहुंचता है, किसी भी मंत्री तक, अधिकारी तक, तो आप एक बार विचार करिएगा कि आप, आप कुछ अच्छा कर सकते थे लेकिन अभी तक आपने किया नहीं।
लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग अच्छा करेंगे। मुझे सरकार से पूरी उम्मीद है कि आप माननीय मुख्यमंत्री जो झारखंड के छात्रों का भविष्य अंधेरे में है, उसे अंधेरे से आप उजाले की ओर ले जाने का एक जो है सार्थक प्रयास अवश्य करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, आगे फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।